So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करो उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत हम करेंगे MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS के साथ। स्टॉक में अगर देखें तो आने वाले टाइम में काफ़ी बड़ी गिरावट आ सकती है, ऐसा कुछ बड़े एक्सपर्ट्स की ओर से कहा जा रहा है। तो आगे मैं उस न्यूज़ को डिस्कस करने वाला हूँ, बट आज स्टॉक में अगर देखें कहीं ना कहीं हमें कुछ पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिले थे ड्यू टू पॉजिटिव न्यूज़। तो यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ भी स्टॉक में रही, जिस वजह से मॉर्निंग जो है तो भले ही स्टॉक गिरा, बट उसके बाद की जो रैली है वो बेहतरीन रही। दो सौ छियासठ रुपये से ज़्यादा तक ये शेयर बढ़ गया। फिर उसके बाद जो है स्टॉक में अगेन एक फॉल आया, बट अगेन रिकवरी स्टॉक ने बताई, फिर अगेन गिरावट रही और एट द एंड अगर देखिए sixty five point seventy rupees तक की गिरावट शेयर में बताई देखने को मिल जाती है वन पॉइंट ट्वेंटी सेवन परसेंट के बिहाफ पर। और वही क्लोजिंग की बात करें तो five thousand one hundred and twenty five point zero five rupees के अराउंड तक की क्लोजिंग हमें देखने को मिल जाती है। पिछले पाँच दिनों से स्टॉक जो है स्टील कंटिन्यूसली गिर रहा है और एक महीने की बात करें जो ग्रोथ यहाँ पर हमें नज़र आ रही थी, जो स्टॉक जो है सोलह सौ सत्रह सौ रुपये बढ़ रहा था, अभी ये स्टॉक जो है गिरता हुआ हमें नज़र आ रहा है। और बिल्कुल यहाँ पे स्टॉक में अगर देखें तो कई बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है। तो हाल ही में एक रिपोर्ट आई है, एक रिपोर्ट यहाँ पर पब्लिश की गई है निर्मल बांग की ओर से। यहाँ पर अगर देखें exorbitant multiples MAZAGON DOCK B E L H L Paras defence stock get sell price target cuts from Nirmal Bang. तो इनकी ओर से निर्मल बांग अगर देखें तो एक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ has suggested sell call on defence sector as it cut rating on five out of eight stock. तो यहाँ पर अगर देखें uh, जो आठ में से पाँच शेयर में यहाँ पर अगर देखें सेल रेटिंग इनकी ओर से दी जा रही है, जिसमें मझगांव है, बी एल है, एच एल है, पारस डिफेंस है। तो इन पर्टिकुलर शेयर्स में अगर देखोगे तो इनकी ओर से यहाँ पर कहीं ना कहीं नेगेटिव रेटिंग दी जा रही है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो पूरी यहाँ पे लिस्ट है, इनके ओल्ड टारगेट क्या थे और नए टारगेट क्या है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो MAZAGON DOCK में आ, हम बात कर रहे हैं तो ट्वेंटी परसेंट तक का फॉल जो है यहाँ पर आ सकता है। इनका ऐसा मानना है कि MAZAGON DOCK पे ट्वेंटी परसेंट तक का अगर देखोगे तो एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। इनका ओल्ड टारगेट था three thousand seven hundred and twenty five और वही अब बात करें तो न्यू टारगेट की यहाँ पर कट करके फोर थाउजेंड वन हंड्रेड and forty three. तो यहाँ पे अगर देखें चार हज़ार एक सौ तिरतालीस रुपये तक ये स्टॉक जो है जा सकता है। 20% डाउन साइड की ओर तक का यहाँ पर एक फॉल हमें देखने को मिल सकता है। इनका निर्मल बांग की ओर से ये चीज़ें कही गई है। तो यहाँ पर अगर देखें तो मझगांव के ऊपर इस चीज़ का काफ़ी हद तक प्रेशर आ सकता है। स्टॉक में अगर देखें तो काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है, एक बड़े फॉल जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर रेडी रहना है। तो कहाँ पर ये शेयर सपोर्ट ले सकता है तो आगे मैं लेवल्स पे बताने वाला हूँ। बट शेयर में बढ़त देखने को मिली मॉर्निंग में, तो उसके पीछे भी कुछ पॉजिटिव रीजंस रहे हैं। Mazagon garden, Garden Reach reportedly via for defence ministry 7000 crore contract. तो यहाँ पर अगर देखें डिफेंस मिनिस्ट्री की ओर से 7000 करोड़ के contract in particular shares, in particular companies को मिल सकता है। इन दो कंपनी मेन है यहाँ पर MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS और GARDEN REACH। तो यहाँ पर अगर देखें इनकी ओर से ये चीज़ें कही गई है, 70,000 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर हमें मिलने वाला है। The Defense Ministry is on the verge of green lighting a massive 70,000 crore order for warship for the Indian Navy, the prime, uh, contenders for the ministry. Uh, इसमें अगर देखें डील जो रहेगी MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS and GARDEN REACH के साथ रहेंगी, तो इनकी ओर से ये चीज़ें कही गई है। तो एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है और इसी का इम्पैक्ट जो है स्टॉक के ऊपर मॉर्निंग में रहा। अब बात करें अगर GARDEN REACH की, दोनों के साथ में ही लेवल्स हम देखेंगे तो GARDEN REACH में भी अगर देखें तो यहाँ पर इसमें निर्मल बांग नेगेटिव नहीं है। स्टॉक में अगर देखा जाए आज मॉर्निंग में काफ़ी अच्छी बढ़त रही, बट उसके बाद जो है स्टॉक में गिरावट आनी स्टार्ट हो गई। 2462 रुपीज़ के अराउंड शेयर ने क्लोजिंग दी। रिटर्न्स की बात करें 70.45 रुपीज़ के अराउंड तक के नेगेटिव रिटर्न्स है 2.78% के बिहाफ पर। लास्ट फाइव डेज की बात करें 172 रुपीज़ स्टॉक गिरा है और एक महीने में बढ़त देखने को मिल जाती है। कंपनी की ओर से अगर देखा जाए हाल ही में एक पॉजिटिव न्यूज़ आई थी जिसका इम्पैक्ट स्टॉक के ऊपर रहा। NCPOR के साथ अगर देखें इन्होंने कोलैब किया है रिसर्च वेसल्स के लिए, ओशियन रिसर्च वेसल्स को यहाँ पर जो है डेवलप करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें ये जो प्रोजेक्ट है 840 करोड़ के अराउंड तक का प्रोजेक्ट है, 42 मंथ के अराउंड राउंड जो है यहाँ पर एक काम कंप्लीट होगा। तो एक बड़ी न्यूज़ इसके लिए भी पॉजिटिव न्यूज़ रही थी। पिछले कुछ दिनों में जैसे मैंने बताया कि स्टॉक में गिरावट रही थी तो इसमें भी करेक्शन यहाँ पर आ रहे हैं। लेवल्स क्या कहते हैं, मझगांव के लेवल्स क्या कहते हैं, तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर हम डिस्कस करेंगे जो रेंज के बारे में हमने कल डिस्कशन किया हुआ था, उन्हीं रेंज के अराउंड अगर देखो स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम करता गया और ऊपर से जो लेवल हमने बताए थे कि एक ऊपर अगर आप देखोगे तो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, तो एग्जैक्टली उसी पॉइंट से स्टॉक रेजिस्टेंस फेस करता हुआ डाउन साइड की ओर भी यहाँ पर आया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखिए स्टॉक में कल ही हमें गिरावट नजर आई थी और उसके बाद ये साइडवेज रहा था। उसके बाद स्टॉक में आज अगर देखिए गिरावट रही, फिर एक सडन एक जंप देखने को मिला, फिर एक फॉल आया, फिर उसके बाद जो है स्टॉक साइडवेज हमें नज़र आ जाता है। बट वही अगर मैं आपको बड़े टाइम फ्रेम पर बताऊँ, बड़े टाइम फ्रेम जैसे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर, तो शेयर में बिल्कुल यहाँ पर फॉल जो है कंटिन्यू हो सकते हैं, यहाँ से गिरावट जो है कंटिन्यू हो सकती है, क्योंकि स्टॉक में अगर देखा जाए तो एक डबल टॉप तो मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था, प्लस ऊपर से रेजिस्टेंस ये शेयर जो है फेस कर रहा है डाउन साइड की ओर से जो सपोर्ट यहाँ पर था, इस पर्टिकुलर सपोर्ट को भी ये ब्रेक करता हुआ नजर आता है और सस्टेन करके यहाँ पर अगर देखिए एक फॉल जो है कंटिन्यू हो सकता है, गिरावट जो है यहाँ पर कंटिन्यू आ सकती है, क्योंकि पहले भी हम इन लेवल्स को डिस्कस कर चुके हैं। गिरावट अगर आती है तो या तो ये इस पॉइंट के अराउंड सपोर्ट लेगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से पहले हम ब्रेकआउट फेस कर चुके हैं, फिर अगर ये लेवल भी ब्रेक होता है फिर डाउन साइड की ओर कई ऐसे लेवल्स हैं जहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है। बट जो पहला सपोर्ट होगा वो यहाँ पर हो सकता है, यहाँ से सस्टेन करके स्टॉक में ऊपर की ओर के जंप आ सकते हैं, यानी 4600 के अराउंड तक का ये सपोर्ट हमें आने वाले टाइम में नज़र आ सकता है। तो जो इनकी ओर से टारगेट भी दिए जा रहा है निर्मल बांग की ओर से, तो इसी के अराउंड राउंड है। निर्मल बांग का कहना है कि ये, अ, 4143 के अराउंड सपोर्ट ले सकता है, जो ये ए वाला लेवल है, इस लेवल के अराउंड ये सपोर्ट ले सकता है, फिर स्टॉक जो है ऊपर की ओर जा सकता है। इसके ऊपर भी आपको ध्यान रखना है। अब बात करें हमारे नेक्स्ट स्टॉक के, जिसका नाम है GARDEN REACH। तो GARDEN REACH की बात की जाए तो जो लेवल हम डिस्कस कर रहे थे प्रीवियस कुछ ट्रेडिंग सीजन्स हैं, उन लेवल्स के अराउंड शेयर अगर देखें आज भी वहीं पर ही ट्रेड करता हुआ नजर आया। स्टॉक आज भी उसी लेवल के अराउंड घूमता दिखाई दिया। ऊपर से अगर देखें कल भी इसने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश की, मल्टीपल टाइम यहाँ पर अगर देखें रेजिस्टेंस फेस किया इसने। आज भी अगर देखें मॉर्निंग में ऊपर गया और यही से रेजिस्टेंस लेकर शेयर में डाउन साइड की ओर का ट्रेंड बना, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर अगर देखें इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ब्रेक करता हुआ शेयर नज़र आ रहा है। ये ट्रेड लाइन हमारे लिए काफ़ी हद तक आईएमपी है, क्योंकि ये लेवल का ब्रेकडाउन अगर स्टॉक कर देता है, इस लेवल का अगर ब्रेकडाउन हो जाता है तो स्टॉक में काफ़ी बड़े फॉल देखने को हमें मिलने वाले हैं। तो इस पॉइंट के ऊपर आप ध्यान रखो। और ऊपर से जो ट्रेड लाइन हमने अभी रेस की उसे अगर हम फिर से बनाए तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में यहाँ से रेजिस्टेंस देखने को हमें मिलते हैं। और यहाँ पर अगर देखिए डाउन साइड की ओर से, जैसे मैंने कहा कि एक आईएमपी सपोर्ट है यहाँ पर, इस सपोर्ट को अगर ये ब्रेक किया इसने तो फॉल आ सकता है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट भी लिया है शेयर ने, सपोर्ट के साथ साथ इस पर्टिकुलर लेवल का ब्रेकआउट भी मिला है। तो यहाँ से इस पॉइंट का अगर ब्रेकडाउन रहा एक चीज़ ध्यान रखो, अगर इस पॉइंट का ब्रेकडाउन रहा तो स्टॉक में जो गिरावट है वो बड़ी हो सकती है। एक बड़े फॉल स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। इस पॉइंट के ऊपर आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे लेवल ब्रेक होता है तो स्टॉक में गिरावट आ सकती है और सपोर्ट अगर लेता है स्टेयर अगेन ऊपर की ओर जा सकता है या फिर अगेन डाउन साइड की ओर का एक ट्रेंड इसमें स्टार्ट हो सकता है। तो इन पॉइंट्स के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं इन दोनों ही शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस करना, साथ ही telegram चैनल को ज्वाइन करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.